Hi friends, welcome to Andro Java YouTube channels. आज इस वीडियो सीरीज में आज हम सीखेंगे डबल इक्वल में का कॉन्सेप्ट कि हमारा ये जो double equal operator है, इस ऑपरेटर का क्या यूज है हमारे स्ट्रिंग के अंदर। तो इस इस कॉन्सेप्ट को आज हम यहाँ पे सीखने वाले हैं with the help of program. तो सबसे पहले हम इसके ऊपर एक प्रोग्राम बनाएंगे, उसके बाद इसको हम कंप्यूटर मशीन पर चला के दिखाएंगे, तो हम समझ पाएंगे कि double equal operator को हम कैसे यूज करते हैं किसी दो स्ट्रिंग के ऊपर, या फिर कि हम अपने प्रोग्राम में कैसे यूज करते हैं। ठीक है, तो इसको हम हम स्टार्ट करते हैं अपने programming को। तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर से शेयर करें व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे। ठीक है, तो कंटिन्यू करते हैं और समझते हैं double equal operator क्या होता है। ठीक है, तो फ्रेंड, यह जो double equal operator है यह एक ऑपरेटर ही है जो कि हम इसका यूज करते हैं दो स्ट्रिंग को कंपेयर करने के लिए। पॉइंट क्लियर हो रहा है जब मैं क्या बोल रहा हूँ? यह operator एक operator ही है जो कि इसका यूज दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन करने के लिए किया जाता है। इसको हम बोलते हैं double equal operator. अभी तक हमने जो स्ट्रिंग का कंपैरिजन सीखा था उसमें एक मेथड का कॉन्सेप्ट था, इक्वल्स मेथड। उस इक्वल मेथड का कॉन्सेप्ट यूज करके हम किसी दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन कराते थे अपने प्रोग्राम के अंदर। ठीक है, तो वह जो है वह एक अलग पार्ट था हमारे स्ट्रिंग का, लेकिन यह जो है इसमें हम operator की मदद से दो स्ट्रिंग का कंपैरिजन करना सीखेंगे। और उसमें क्या था कि हम मेथड के ज़रिए दो स्ट्रिंग का कंपैरिजन कराते थे, तो वह तो हमारा इजी था, लेकिन इसमें कैसे हम दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन कराते हैं यह हमारा मेन पॉइंट है समझना। ठीक है, तो इसको हम समझते हैं अपने प्रोग्राम के ऊपर। तो सबसे पहले आपका पॉइंट क्लियर हो गया कि double equal operator का यूज क्या है। तो double equal operator का यही यूज है जब हम हमें आ, किसी प्रोग्राम में दो स्ट्रिंग को कंपेयर कंपैरिजन करना है, कंपेयर करना है, तो उस कंडीशन में हम डबल इक्वल का operator का यूज करते हैं। ठीक है, और इसको कैसे हम programming में यूज करते हैं और कैसे लिखते हैं इसके प्रोग्राम, तो इसको हम देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमने क्या किया, एक क्लास बनाया, क्लास का नाम लिखा, किया एक क्लास बनाया और क्लास के अंदर मेन मेथड लिखा, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन और स्ट्रिंग एरे आर्गूमेंट पास किया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, स्ट्रिंग नाम का दो वेरिएबल लिया, एस टी आर वन और S T R two. S T R one में हमने एक स्ट्रिंग रखा हेलो और एस टी आर टू में एक स्ट्रिंग रखा हेलो, लेकिन इन दोनों में डिफरेंट क्या है, इसमें एस टी आर वन में जो स्ट्रिंग है इसका एच कैपिटल है और एस टी आर टू में जो स्ट्रिंग है इसका एच स्मॉल है। यह दोनों में क्या है, यह दोनों स्ट्रिंग अलग अलग है, डिफरेंट है। उसके बाद हम, हमने क्या किया, एक बुलियन में वेरिएबल लिया फ्लैग, ठीक है, और उसके बाद हमने क्या किया, S T R one double equal S T R two हमने लिखा। एस टी आर वन मतलब क्या, यहाँ पे यह है स्ट्रिंग, एस टी आर टू मतलब क्या, ये वाला स्ट्रिंग। तो यहाँ पे दोनों स्ट्रिंग का क्या होगा, कंपैरिजन होगा, दोनों स्ट्रिंग का कंपैरिजन होगा और जो रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को फ्लैग वेरिएबल के अंदर डाल दिया जाएगा। और फ्लैग वेरिएबल, वेरिएबल का नेचर क्या है, बुलियन है। इसमें क्या होगा, या तो ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा। तो अगर ट्रू आ रहा है तो ट्रू रिटर्न कर देगा, अगर फॉल्स आ रहा है तो फॉल्स रिटर्न कर देगा। उसके बाद हम क्या हमने क्या किया, system dot out dot println लगाया और उसके बाद फ्लैग को प्रिंट करा लिया। तो जैसे ही यहाँ पे हमने फ्लैग को प्रिंट कराया तो होगा क्या कि यहाँ पे पहले तो हमारा कंपैरिजन होगा, ठीक है, और इन दोनों स्ट्रिंग में जो स्ट्रिंग का रिजल्ट आएगा उसे आपको फ्लैग वेरिएबल के अंदर डाल दिया जाएगा और फिर फ्लैग वेरिएबल को हमने यहाँ पर प्रिंट कराया है तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो आपका डिस्प्ले हो जाएगा। तो लेट्स, तो यहाँ पे आपका जो एक तरीके से देखो तो यहाँ पे जो एस टी आर वन और एस टी आर टू यह, यह क्या है, यह ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन यहाँ पे चल रहा है, ना कि आपका वेरिएबल का। क्योंकि स्ट्रिंग के कॉन्सेप्ट में हमने सीखा है कि कभी भी हम जब स्ट्रिंग बनाते हैं तो हमारा स्ट्रिंग क्या होता है, ऑब्जेक्ट्स होता है। तो यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन होगा, ठीक है, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन होकर के आपको फ्लैग के अंदर डाल दे दिया जाएगा इस, आ, आपका रिजल्ट। और उसके बाद system dot out dot println करके हमने फ्लैग को प्रिंट कराया तो जो रिजल्ट आया गया आएगा वो अब प्रिंट हो जाएगा। तो इसमें क्या वैल्यू आएगा, सबसे पहले हम देख S T R one, S T R one में क्या है, हेलो है, तो यहाँ पे हेलो होगा। एस टी आर टू में क्या है, हेलो है, हेलो होगा। लेकिन यहाँ पे देखो डिफरेंट क्या है, एस टी आर वन में जो आपका स्ट्रिंग है इसमें का एच कैपिटल है और इसमें का एच स्मॉल है, तो क्या यह दोनों स्ट्रिंग एक दूसरे के इक्वल हैं? तो हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि यह दोनों स्ट्रिंग एक दूसरे के इक्वल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें का एच कैपिटल है और इस स्ट्रिंग का एच स्मॉल है। तो यह डेफिनेटली है कि इसमें क्या होगा, हमारे को रिटर्न करके आएगा फॉल्स।
और फॉल्स जो आएगा इस फ्लैग वेरिएबल के अंदर डाल हमारा कंपाइलर डाल देगा। और उसके बाद system dot out dot println करके जैसे हमने फ्लैग को प्रिंट कराया तो इसमें वैल्यू आएगा फॉल्स और यहाँ पे हमको डिस्प्ले हो जाएगा फॉल्स, आउटपुट में आपको मिलेगा फॉल्स। ठीक है, अगर लेट से अगर आप इसको चेंज कर देते हो, इसको कैपिटल बना देते हो और फिर प्रोग्राम को सेव करके कंपाइल करके और रन करते हो तो आपको मिलेगा ट्रू, क्योंकि इस स्ट्रिंग का एच क्या है, कैपिटल है, और आप इसको भी एच का कैपिटल बना दिया तो अब जो प्रिंटिंग होगी ट्रू होगी। ठीक है, तो यही कॉन्सेप्ट है डबल इक्वल्स ऑपरेटर का। Double equal operator basically use किया जाता है स्ट्रिंग के कॉन्सेप्ट में दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन करने के लिए। ठीक है, और देखो दो स्ट्रिंग का कंपैरिजन हम एक और मेथड से करते हैं जो कि इक्वल्स मेथड है। इस, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना करके अपलोड कर दिया हूँ अपने प्लेलिस्ट के अंदर, आप जा करके उसको, उस कॉन्सेप्ट को भी सीख सकते हो ताकि थोड़ा सा आपको पता चल जाए कि double equal operator में और इक्वल्स मेथड में हम दो स्ट्रिंग को कैसे कंपैरिजन करते हैं। बात आ गई क्लियर समझ में? ओके, अब इसको हम क्या करते हैं, एक और programming करके देखते हैं दूसरे तरीके से। इसी प्रोग्राम को हम दो तरीके से कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, एक क्लास बनाया। ठीक है, क्लास को हमने अंदर पब्लिक स्टैटिक वॉइड में लिखा और स्ट्रिंग एरे आर्गूमेंट पास कर दिया। सेम हमने एस टी आर वन और एस टी आर टू में न्यू कीवर्ड की मदद से एक स्ट्रिंग क्रिएट किया, एस टी आर टू में न्यू कीवर्ड की मदद से एक स्ट्रिंग क्रिया क्रिएट किया। यहाँ तक तो आपको बात क्लियर है समझ में। उसके बाद हमने क्या किया, बुलियन में एक फ्लैग नाम का वेरिएबल लिया और S T R one double equal S T R two हमने लिखा। यहाँ पे आप ब्रैकेट भी लगा सकते हो ताकि आपको प्रॉपर मालूम पड़ जाए। और उसके बाद हमने क्या किया, system dot out dot println करके एक फ्लैग को हमने क्या किया, प्रिंट करा लिया। तो सेम प्रोसेस होगा यहाँ पे भी, दोनों स्ट्रिंग का कंपैरिजन होगा और जो रिजल्ट आएगा उसे फ्लैग वेरिएबल के अंदर डाल दिया जाएगा और फ्लैग वेरिएबल को हमने यहाँ पे प्रिंट कराया हुआ है तो आपको जो रिजल्ट आएगा वो आपका डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, आप चाहो तो आप ये जो फ्लैग वेरिएबल है आपको रिमूव कर भी सकते हो, इसको आप एक और तरीके से लिख सकते हो, जैसे system dot out dot println और इस प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर आप S T R one double equal S T R two लिख सकते हो, डायरेक्टली लिख सकते हो। ठीक है, तो सेम रिजल्ट आएगा आपको।
फॉल्स। क्यों आएगा फॉल्स? क्योंकि आपका जो है स्ट्रिंग वन है, मतलब कि एस टी आर वन में हेलो है स्ट्रिंग, इसका एच कैपिटल है और इस स्ट्रिंग का एच स्मॉल है, तो यह दोनों स्ट्रिंग एक दूसरे के इक्वल नहीं है, तो नहीं है तो हमारा क्या आएगा, इस फ्लैग के अंदर वैल्यू आएगा फॉल्स, और फॉल्स आएगा तो हमने यहाँ पे फ्लैग को प्रिंट कराया हुआ है, तो आपको जो वैल्यू मिलेगा फॉल्स मिलेगा। ठीक है, तो आपको प्रिंटिंग जो मिलेगा रिजल्ट में फॉल्स मिलेगा। ठीक है, तो फ्रेंड कुछ यही कॉन्सेप्ट है आप डबल, double equal operator का। यह ऑपरेटर है और इस ऑपरेटर की मदद से हम दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन कर सकते हैं। और आप ध्यान रहें, कभी भी जब भी हम दो स्ट्रिंग को कंपैरिजन करते हैं तो यहाँ पे वेरिएबल का कंपैरिजन नहीं होता है, आपका हमेशा ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन होता है। ठीक है, तो फ्रेंड वीडियो के नीचे आप कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो यह कैसा लगा और समझ में आया है या फिर नहीं। आप दोनों पॉइंट लिखें, कंप्यूटर मशीन के ऊपर चला करके देखते हैं जो क्या आ रहा है इसका आउटपुट। ठीक है, तो चलते हैं अपने आप कंप्यूटर मशीन के ऊपर, वीडियो के साथ बने रहिए। तो फ्रेंड हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर मशीन के ऊपर और सबसे पहले हम इस प्रोग्राम को समझते हैं। हमने क्या किया, एक क्लास बनाया टेस्ट, इसके अंदर पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन लिखा और स्ट्रिंग एरे आर्गूमेंट पास किया। उसके बाद हमने एस टी आर वन और एस टी आर टू दो वेरिएबल डिक्लेयर किया और स्ट्रिंग क्रिएट किया हेलो और दूसरा स्ट्रिंग है हेलो। ठीक है, फर्स्ट स्ट्रिंग का जो एच है कैपिटल है और सेकेंड स्ट्रिंग का जो एच है स्मॉल है। उसके बाद हमने एक बुलियन नाम का एक वेरिएबल लिया और बुलियन में हमने बुलियन डेटा टाइप लिया, उसके बाद ए एक वेरिएबल लिया और इसके अंदर हमने एस टी आर वन और double equal S T R two किया। इन दोनों स्ट्रिंग को कंपेरिजन करा करके जो रिजल्ट आया उसे हमने ए के वेरिएबल के अंदर डाल दिया और system dot out dot println करके हमने ए को प्रिंट करा लिया। तो फ्रेंड जब ये आप इस प्रोग्राम को सेव कर लोगे, कंपाइल करके जब आप इसे रन करोगे तो आपको आउटपुट मिलेगा फॉल्स। ठीक है, क्योंकि इसलिए ये फॉल्स मिलेगा क्योंकि हमारा जो स्ट्रिंग है फर्स्ट स्ट्रिंग इसका एच कैपिटल है और जो सेकेंड स्ट्रिंग है इसका एच स्मॉल है, तो यह दोनों स्ट्रिंग एक दूसरे के इक्वल नहीं है, हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है, तो इसीलिए हमारा जो रिजल्ट आया है फॉल्स आया है। ठीक है, तो आपका आउटपुट जो आएगा फॉल्स आएगा। यहाँ तक बात क्लियर आ गया समझ में। जो हमारा प्रोग्राम है सेम है प्रोग्राम, बस इसमें हम न्यू कीवर्ड की मदद से स्ट्रिंग हमने क्रिएट किया हुआ है, लेकिन स्ट्रिंग है दोनों डिफरेंट है। एच फर्स्ट स्ट्रिंग का एच कैपिटल है, सेकंड का एच स्मॉल है। सेम प्रोग्राम को हमने क्या किया, बुलियन नाम का एक वेरिएबल लिया एस टी आर वन और एस टी आर टू को कंपेरिजन करा के ए के अंदर स्टोर करा दिया और ए को हमने यहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट करा दिया।
ठीक है, तो हमारा जो रिजल्ट आएगा फॉल्स आएगा। आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो system dot out dot println और इस प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर आप directly S T R one double equal S T R two को कंपेरिजन करा सकते हो। ठीक है, तो आपका ये भी रिजल्ट आएगा फॉल्स ही आएगा। आप देख रहे हो यहाँ पे कंप्यूटर मशीन पे आपको दिख रहा है फॉल्स। ठीक है, और फाइल को कंपाइल करने के लिए java सी फाइल का नाम लिखते हैं, रन करने के लिए java और क्लास का नाम लिखते हैं, ये तो आपको मालूम ही है। तो फ्रेंड कुछ यही कॉन्सेप्ट है आपका double equal operator का हमारे string class के अंदर। इसका यूज है कि हम दो स्ट्रिंग को कैसे कंपैरिजन करेंगे डबल इक्वल मेथड की हेल्प से। तो हमने आपको programming और थ्योरी दोनों पार्ट सिखाया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो के कमेंट, वीडियो के नीचे कमेंट भी आप ज़रूर करना और वीडियो को शेयर भी करना। Thank you.